दिल्ली के मुखे मंत्री अरविंद केजरिवाल ने शुकरवार को खेंद्रे जांच एजन्सियो और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को खुली चुनौती देते हुए कहा कि अगर उनके खलाब एक भी पैसे का बरस्टा चार मिलता है तो उन्हें सरयाम लटका दिया जाए दरसल उधियाना में आम आदमी क्लिनिक के उद्गाटन के मौके पर कहा कि मैं मोदी जी से कहना चाता हूँ परतानमंत्री जी अगर केजरिवाल भरस्ट है तो इस दुनिया में कोई इमानदार नहीं है मैं आपको बताना चाता हूँ कि जिस दिन मेरे खिलाब एक पैसे का बरस्टा चार मिले मुझे सरयाम लटका दो लेकिन ये रोज-रोज की नौटं की और तमाशा बंद करो मेरे पीछे CBI, ED, AICAR और पुलिस को लगा दिया है क्यों? सिर्फ एक की उदेश है कि किसी भी तरह साबित करना है कि केजरिवाल चोर है ये साबित करना है कि मैं बरस्टा चार में शामिल हूँ केजरिवाल ने कहा दिल्ली में सिक्षा और स्वास्त का मौडल लाने वाले सर्तेंदर जेन थे उने जेल में डाल दिया, मनीज, शिशोदिया भी जेल में डाल दिये गई इनके घर रेड में एक रुपया नहीं मिला भाजपा का मकसद दोनों को बदनाम कर आपको अन्य राज्यों में सत्ता में आने से रोकना है अमारी सरकार ने जूल लोगों की सिक्षा, सेहत पर काम किया इससे लोगों का प्यार हमें मिल रहा है गुजरात, गोवा, उत्राखंड में हम आगे बढ़ रहे हैं इससे भाजपा घबरा गई कुछ महीने पहले ये कर रहे थे कि आम आदमी पार्टी से पौडर नहीं समल रहा पंजाब सरकार ने बिना खून खरावे के अमरित पाल को ग्रिफतार किया मोक्यमंतरी मान वा पुलिस बधाई के पातर है अब इनसे मनिपूर नहीं समल रहा